प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DJ sir पर। बड़ी ही विनम्र निवेदन है आप सभी लोगों से कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा और पूरा देखिएगा डिस्टेंस। और यदि 7 मार्च को समाजशास्त्र के पेपर को बेस्ट तरीके से देना चाहते हैं तो, और थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहेगा तो इसे अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सूचना का अधिकार अधिनियम बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है डिस्टेंस। देखिए सूचना का अधिकार अधिनियम क्या होता है, 7 मार्च को देखिए पेपर आपको देखने को मिल सकता है आपके एग्जाम में, देख कर जाइएगा। आरटीआई कब पारित हुआ और इसका क्या तात्पर्य है। देखिए डिस्टेंस प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये आपके एग्जाम में आया हुआ है और इनके आने की संभावना भी पूरी पूरी बनी हुई है। देखिए सूचना का अधिकार अधिनियम जो होता है डिस्टेंस वो 15 जून 2005 को पारित हुआ था। कब पारित हुआ था? 15 जून 2005 को। ये बहुविकल्पी में भी पूछा सकता है, जा सकता है। 15 जून 2005 को पारित हुआ और 12 अक्टूबर 2005 को ये लागू किया गया। देखिए पारित करना और लागू होना दोनों अलग अलग डेट हैं, तो 12 अक्टूबर 2005 को ये लागू कर दिया गया था। ठीक है, यह एक ऐसा कानून है जिसके अंतर्गत क्या किया गया, भारतीय नागरिकों को जो है सरकारी अभिलेखों तक पहुंचने का अधिकार दिया गया। ठीक है ना, क्या किया गया, सरकारी अभिलेखों तक पहुंचने का उनको अधिकार दिया गया। अर्थात भारत का कोई भी नागरिक किसी भी सरकारी प्राधिकरण से सूचना प्राप्त करने का अधिकार रखता है। ठीक है दोस्तों, तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिला। दूसरे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न की चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पर दोस्तों अति लघु, अति लघु साथ ही साथ लघु का ये महत्वपूर्ण सेशन है। जनसांख्यिकी लाभांश से आप क्या समझते हैं, पूछा हुआ प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछ भी सकता है। जनसांख्यिकी लाभांश का क्या मतलब होता है डिस्टेंस, किसी देश की कार्यशील जनसंख्या का पराश्रित अनुपात और कार्यशील जनसंख्या से अधिक हो तो उसे जनसांख्यिकी लाभांश कहते हैं। ठीक है ना, यदि देश की कार्यशील जनसंख्या का जो अनुपात होता है पराश्रित अनुपात से क्या हो जाए, वो अधिक हो जाए ना, तो उसे हम लोग जनसांख्यिकी लाभांश के दृष्टिकोण से कहते हैं। सामान्यतः क्या होता है देखिए जनसांख्यिकी लाभांश का मतलब क्या होता है, जनसंख्या में काम न करने वाले पराश्रित लोगों की तुलना में कार्यशील लोगों के अनुपात में वृद्धि के फलस्वरूप प्राप्त होता है। जैसे कहा गया भारतवर्ष की बात होता है तो भारतवर्ष को कहा जाता है कि युवाओं का देश है। ठीक है, तो युवा जब ज्यादा होंगे तो इसका मतलब कार्य ज्यादा होगा, कार्य ज्यादा होगा तो इसका मतलब कि पराश्रित लोगों की संख्या कम होगी या उनका अनुपात कम होगा। तो एक तरीके से पराश्रित लोगों की संख्या कम होना और काम करने वालों की संख्या क्या होना, ज्यादा होना, तो ये मिलता है जनसांख्यिकी लाभांश। इसका मतलब कि जनसंख्या के सही मायनों में लाभांश देखने को मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका हो जाएगा और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ प्रश्न है, पूछे जाने की संभावना भी पूरी की पूरी बनी हुई है। सहकारी लोकतंत्र क्या है, देखिए सहकारी लोकतंत्र के बारे में अगर हम लोग बात करें थोड़ा सा यहाँ पर, देखिए सहभागी लोकतंत्र, सहभागी लोकतंत्र के बारे में बात करें तो एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए किसी समूह या समुदाय के सभी सदस्य एक साथ भाग लेते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं सहभागी लोकतंत्र कहते हैं ना। मतलब कि उसके उसके भागीदारी में सभी लोगों ने क्या किया, अपना अपना योगदान दिया या अपने तरीके से सभी लोगों ने उसमें बढ़ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर।
देखिए डिस्टेंस यहाँ पर प्रश्न की ओर, किन कारणों से भारतीय महिलाएँ आज भी भूमि की मालिकाना हक से वंचित है? देखिए उत्तराधिकार के नियमों के बारे में अगर देखा जाए और पितृवंशीय जो नातेदारी व्यवस्था बनाई गई है, इसके कारण क्या होता है भारत के अधिकांश भागों में देखा जाए तो महिलाएँ ज़मीन की मालिक नहीं होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर कहा गया पितृवंशीय जो व्यवस्था बनाई गई है और उत्तराधिकारी का जो नियम बनाया गया है कि नहीं, हाँ बालक केंद्रित बनाया गया है जो चीजें, तो इसके आधार पर जो होता है आज ही महिलाएँ जो है वो भूमि की मालिकाना हक से वंचित रह पाती है। देखिए इसके लिए बहुत व्यवस्थाएँ की गई, अभी सरकार भी किया हुआ है कि टैक्स को कम कर दिया गया है ताकि लोग महिलाओं के नाम पर जो है ज्यादा जमीन वगैरह लिखाएँ, तो ऐसी बहुत सी व्यवस्थाएँ की प्रलोभन दिया जा रहा है सरकारी, जिसकी वजह से ये समीकरण बदलने का प्रयास किया जा रहा है सरकार के द्वारा। चलिए बढ़ते आगे, विश्व को सामाजिक आंदोलन ने किस प्रकार बदला? देखिए डिस्टेंस केवल विश्व की बात नहीं करें, हमारे भारतवर्ष देश को भी सामाजिक आंदोलन ने बहुत, सामाजिक आंदोलन से बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिला। विश्व के समाजवादी आंदोलन में अगर देखा जाए तो अश्वेत लोगों के समान अधिकार के लिए जो है संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा चलाए गए नागरिक अधिकार आंदोलन और दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद के विरुद्ध जो संघर्ष ने विश्व को मौलिक रूप से बदल दिया। ठीक है दोस्तों, तो ये बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिला जो सामाजिक आंदोलन के दृष्टिकोण से ये देखा गया। ठीक है ना, चलिए बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर देखते हैं अन्य प्रश्न को। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखिए ये प्रश्न तो मान के चलिए एकदम छपा हुआ प्रश्न है, एकदम एकदम पक्का इस प्रश्न के आने की संभावना है। वर्तमान को समझने के लिए अतीत का होना आवश्यक है, परिभाषित कीजिए। वर्तमान को समझने के लिए अतीत का होना आवश्यक है, इसकी परिभाषा देनी है। तो समझिए, चलिए इसको समझते हैं हम लोग। वर्तमान को समझने के लिए आवश्यक है कि उसके अतीत के कुछ पक्षों की भी जानकारी हो। ठीक है, उसके कुछ पक्षों की जानकारी होना भी बहुत जरूरी होता है। अतीत का यह ज्ञान क्या होता है डिस्टेंस किसी भी व्यक्ति या समूह या फिर भारत जैसे पूरे देश को जानने हेतु आवश्यक है। भारत का इतिहास जो है काफी समृद्ध और विस्तृत है और देखिए कहते हैं ना कि बड़े बुजुर्ग जो होते हैं तो उनसे हमें बहुत चीजें सीखने को मिलती हैं, अपनी पुरानी चीजें जो अतीत की चीजें <laughs> उनसे देखने को मिलती है, सुनने को मिलती हैं। इसीलिए समय उन लोगों के पास भी देना चाहिए ताकि वो जानकारियाँ आपके पास इकट्ठी हो सके। भारत के अतीत की जानकारी देखा जाए तो प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत को जानने से मिलती है, जबकि आधुनिक भारत को जानने के लिए औपनिवेशिक काल को जानना आवश्यक है। मतलब कि जब उपनिवेश के लिए जो यहाँ पर आने लगे कौन, जैसे यहाँ पर डच, फ्रांसीसी या ब्रिटेन वाले जब आए, अंग्रेज आए, तो मतलब जब भी आते गए लोग, तो ये सभी की वजहों से जो होता है आधुनिक इतिहास का आधुनिक दृष्टिकोण से मुख्य रूप से बात होता है ना। औपनिवेशिक शासनकाल में भू राजस्व व्यवस्था कैसी थी? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। औपनिवेशिक शासनकाल में भू राजस्व व्यवस्था कैसी थी? देखिए औपनिवेशिक शासन के द्वारा अगर देखा जाए तो भू राजस्व व्यवस्था तथा अन्य कानूनों ने क्या किया था, उच्च जातियों के अधिकारों को वैध मान्यता प्रदान की थी। ठीक है डिस्टेंस, अब यह जातियां सामंती वर्गों के स्थान पर जो है आधुनिक अर्थों में भूस्वामी बन गई, ठीक है। तो औपनिवेशिक शासनकाल का ये महत्वपूर्ण रूप से दृष्टिकोण देखने को मिला, ठीक है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे यहाँ पर और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। देखिए प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, सर्वेक्षण प्रणाली से आप क्या समझते हैं? देखिए सर्वेक्षण प्रणाली का मतलब क्या, क्या मतलब होता है? सर्वेक्षण प्रणाली के बारे में अगर बात करें तो देखिए निर्धारित प्रश्नों को अपेक्षाकृत बड़ी संख्या में लोगों से पूछा जाता है। जो भी निर्धारित प्रश्न होते हैं उसको कई लोगों से पूछा जाता है। जैसे कहा जाता है किसी भी चीजों का एग्जिट पोल हो गया, किसी भी बातें पर राय लेना हो गया, तो सामाजिक दृष्टिकोण से मतलब एक सर्वेक्षण लिया जाता है ना, एनालिसिस किया जाता है, तो उसके बेस पर बताया जाता है। जैसे कहा गया कि कोई भी चुनाव का परिणाम जब आता है तो उससे पहले ही एग्जिट पोल के माध्यम से व्यवस्थाएं बताई जाती हैं या दिखाया जाता है कि भैया ये जो सरकार है इन सरकार के बनने की संभावना है या इनके बनने की संभावना है, ठीक है ना। तो ये चीजें देखने को ये सभी व्यवस्थाएं रूप से मिल-, मिलती हैं। फटाफट शेयर कीजिए डिस्कस, इसे अपने क्लासमेट पर शेयर कीजिए। DJ sir Channel जबरदस्त तरीके से आप सभी लोगों के लिए समर्पित है और लगभग 2000 वीडियोस इस Channel पर होने वाले हैं। ये इसकी उपलब्धि का सबसे बड़ा कारण है। और DJ Sir Channel पर भी देखिए लगभग 18,000 जो सब्सक्राइबर है वो भी धीरे धीरे कंप्लीट होने वाले हैं। तो ये केवल हजार लाख तक ही न रुके बल्कि ये मिलियन बिलियन ट्रिलियन तक पहुंचे या उसके आगे भी जो होती हैं चीजें, क्वाड्रिलियन जो भी और भी चीजें हैं, तो और भी उपलब्धियों को प्राप्त करें। तो ये आप सभी लोगों के सहयोग से ही पॉसिबल है। तो इसे अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कीजिएगा। नातेदारी के प्रमुख प्रकार लिखिए। देखिए स्टूडेंट्स, नातेदारी का मतलब क्या होता है? देखिए रक्त संबंधित नातेदारी, जैसे भाई बहन होते हैं, चाचा ताऊ, बुआ मौसी आदि, ये सभी क्या होता है स्टूडेंट्स, इसको हम लोग कहते हैं रक्त संबंधित नातेदारी। विवाह संबंधित नातेदारी का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, देखा जाता है जैसे पति पत्नी होते हैं तो उनका देखिए विवाह संबंधित नातेदारी हो-, नातेदारी होती है ना, बहनोई हो गए, दामाद हो गए, जीजा हो गए, फूफा हो गए, भाभी हो गई, तो ये सभी जो होता है विवाह संबंधित ये नातेदारी होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर। आकारिक तथा सामाजिक जनसांख्यिकी क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आकारिक तथा सामाजिक जनसांख्यिकी क्या होता है? देखिए आकारिक जनसांख्यिकी के बारे में बात किया जाए तो यह जनसंख्या का एक सांख्यिकी तथा परिणामात्मक विश्लेषण है। क्या है? परिणामात्मक विश्लेषण है। आकारिक जनसांख्यिकी क्या होता है? जनसंख्या का एक सांख्यिकी तथा परिणामात्मक विश्लेषण होता है, जिसमें जन्म की बात होती है, मृत्यु का बात होता है, प्रवासन यानी आवास प्रवास की बात होता है। इसमें जनसंख्या के आंकड़ों का मात्रात्मक अध्ययन जो करता है डिस्टेंस, उसे हम लोग ज-, अ, सामाजिक जनसांख्यिकी के महत्वपूर्ण दृष्टिकोण देखिए बातें होती हैं, ठीक है। आगे थोड़ा सा हम लोग इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए सामाजिक जनसांख्यिकी में देखा जाए तो जनसंख्या के सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक पक्षों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है ना, जिसे हम लोग सामाजिक जनसांख्यिकी दृष्टिकोण से देखते हैं। तो आकारिक हो गया और सामाजिक हो गया, तो ये दृष्टिकोण की वजह से हम माध्यम से हम लोग देखते हैं, ठीक है ना। चलिए समाजशास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं। भारत में स्थापित परंपरागत ढांचे में क्या परिवर्तन हुए? देखिए स्थापित परंपरागत ढांचे में देखा जाए तो कई प्रकार के परिवर्तन देखने को मिले, जिसमें समानता की बात हुई, स्वतंत्रता की बात हो गई, सार्वभौमिक जो मताधिकार दिए गए उसकी बात की गई। ऐसे तमाम चीजें जो सम्मिलित किए गए। साथ ही भारतीय समाज के जो आधुनिकीकरण हेतु जो है प्रजातंत्र एवं धर्मनिरपेक्षता की बात भी इसमें शामिल की गई है, ताकि इसका जो है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। तो ये भारत की जो विशेषता है वो सही मायनों में सभी के सामने उभर कर आए। स्वतंत्रता के बाद भारत की कृषि में कौन से मुद्दे अधिक महत्वपूर्ण थे? देखिए भारत में कृषि पैदावार का कम होना और दूसरा जो है भारत का आयातित अनाज पर अधिक निर्भर होना, तो ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा था। और ग्रामीण जनसंख्या के एक बड़े भाग में गहन गरीबी का होना ये भी जो था महत्वपूर्ण रहेगा। ठीक है, चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं हम लोग, डिस्कशन देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। देखिए अगला प्रश्न क्या है, शोध कार्य में सार्वजनिक स्थान की भूमिका का क्या महत्व है? देखिए शोध प्रक्रिया में अगर देखा जाए तो सार्वजनिक स्थान की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। सार्वजनिक स्थानों पर एकत्रित होते हैं लोग और एकत्रित होते हैं जब तो वहां पर क्या करते हैं, जानकारी और सूचनाओं को प्राप्त करते हैं और वो शोध कार्य को पूरा इस बेस पर किया जाता है। ठीक है ना, लोग जब इकट्ठा होते हैं, जुड़ते हैं, तब सही मायनों में जो शोध कार्य होता है उसका सही निष्कर्ष परिणाम निकलकर सामने आता है। सामाजिक आंदोलन के प्रमुख लक्षण के बारे में बताइए। देखिए सापेक्षिक वंचन हो गया, सामाजिक आंदोलन का प्रमुख सिद्धांत होता है। इस सिद्धांत के अनुसार देखा जाए तो सामाजिक संघर्ष तब उत्पन्न होता है जब एक सामाजिक समूह यह महसूस करता है कि वह अपने आसपास के अन्य लोगों से निम्न स्थिति में है या उसके साथ अन्याय हो रहा है। ठीक है, तो यह सिद्धांत जो होता है वो सामाजिक आंदोलनों में मनोवैज्ञानिक भूमिका पर बल देता है। ठीक है, और धीरे धीरे ये विकराल रूप ले लेता है। ठीक है, तो इस पर ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। सामाजिक परिवर्तन को स्पष्ट कीजिए। देखिए सामाजिक परिवर्तन के बारे में बात किया जाए तो यह वह अवधारणा है जिसका संबंध क्या होता है, किसी भी परिवर्तन से है। किसके परिवर्तन से? किसी भी परिवर्तन से है। किसका? सामाजिक परिवर्तन का मतलब ओवरऑल जो परिवर्तन होता है, जो देखने को चेंजिंग मिलता है, जिसका प्रभाव देखिए समाज पर निश्चित रूप से पड़ता है। ठीक है ना, तो ये प्रश्न थे मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघु प्रश्नों की श्रृंखला। अभी पिक्चर बाकी है, बहुत सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला जो है आप सभी लोगों को पहले ही प्रोवाइड कराई जा चुकी है। समाजशास्त्र के playlist को जाकर देखिए, उसमें लगभग हंड्रेड प्लस लमसम वीडियो जो है आप लोगों के लिए उपलब्ध है और खुद भी लाभ उठाइए इसका और दूसरों को भी उससे लाभान्वित कीजिए। सब प्रश्न जो है एक से बढ़कर एक है और निश्चित तौर पर आपको आपके एग्जाम में आपके लक्ष्य तक पहुंचाने वाले प्रश्न है। ठीक है, तो इसे अपने क्लासमेट पर भी शेयर जरूर कीजिएगा। जल्द ही मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत। आप सभी लोगों को आपके एग्जाम के ढेर सारों ढेर सारी शुभकामनाएं।